Hey guys, welcome back. तो एक और क्विक update हम आपके लिए यहाँ पर लेके आए bitcoin के बारे में और ऑल्ट्स के बारे में भी थोड़ा सा यहाँ पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम bitcoin की बात करेंगे तो अगर आपने हमारा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो इसको आप डेफिनेटली देखिए। हर दिन आपसे हम कोशिश करते हैं कि जिस तरह का price मूवमेंट हो उसके बारे में आपसे update दें कि की लेवल्स यहाँ पर कौन से हैं जो हम यहाँ पर देख रहे हैं। उसी के अकॉर्डिंग लास्ट वीडियो में जैसा हमने आपको बताया था कि यहाँ पर ये 53,200 से लेकर 500 का जो जोन है अभी तक ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट यहाँ पर बना हुआ है जो अच्छी तरीके से थोड़ा प्ले आउट कर रहा है। एंड अगर आप आरएसआई में भी देखते हैं तो यहाँ पर हल्की हमको बुलिश डाइवर्जेंस देखने को मिल रही है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि जब भी price के अंदर हमको जंप देखने को मिल रहा है, ये जो नया हाई यहाँ पर बन रहा है ये प्रीवियस हाई से यहाँ पर लोअर बन रहा है। तो इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि अगर इस एरिया से bitcoin बाउंस करता है तो ये प्रीवियस हाई को ब्रेक करके वॉल्यूम से ऊपर की तरफ जाए, जो अभी तक यहाँ पर नहीं हुआ है। तो थोड़ा सा वो वरिसम सिचुएशन यहाँ पर हो जाती है। लेकिन ओवरऑल अभी जो price मूवमेंट है उसके अकॉर्डिंग जो मेन एरिया मैं यहाँ पर देख रहा हूँ वो है 49,000 से लेके $50,000 का जोन, जिसको bitcoin की price को यहाँ पर इनिशियली सपोर्ट तो यहाँ पर देना चाहिए। एंड उसका एक मेन रीजन ये है, जैसा हम पूरे बुल रन के अंदर बात करते हैं 20 डेली मूविंग एवरेज, 50 डेली मूविंग एवरेज कैसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करते हैं, उसी अकॉर्डिंग करंटली अगर आप देखेंगे 2050 के हम नीचे आ गए हैं तो ये अब इंपॉर्टेंट हमारे लिए यहाँ पर रेजिस्टेंस बन चुके हैं जो पहले कभी नहीं हुआ। हर बार हम 50 डेली मूविंग एवरेज से बाउंस कर गए थे, तो अब ये दोनों के दोनों थोड़ा सा यहाँ पर प्रेशराइज ज़्यादा कर रहे हैं सेल ऑफ के अंदर, जहाँ पर अब नेक्स्ट सपोर्ट हमारा 100 डेली मूविंग एवरेज, जो इन दोनों मूविंग एवरेज से और स्ट्रॉन्गर मूविंग एवरेज है, वो भी fifty nine, forty nine thousand से लेके फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का जो जोन है यहीं पर एग्जैक्टली आ रहा है। तो अभी के लिए अगर price आती भी है या तो करंट जो लेवल है यहीं पर होल्ड करें और यहाँ से अच्छे वॉल्यूम का प्रीवियस जो हाई है उसको ब्रेक करते ऊपर जाए, नहीं तो इन वर्स्ट केस यहाँ पर अभी मैं 49 से लेके फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का एरिया देख रहा हूँ जहाँ पर price आए और फिर यहाँ से हमको अच्छा बाउंस देखने को मिले। बाकी काफ़ी लोगों के ये भी क्वेश्चन है कि bitcoin की price के अंदर ऐसा कौन सा लेवल है जहां पर अगर price उसके नीचे चली जाती है तो थोड़ा सा यहाँ पर bitcoin के लिए वो और बेरिश हो सकता है। तो उसके लिए अगर हम वीकली चार्ट्स के अंदर मूव करते हैं तो हर बुल रन के अंदर 20 वीकली मूविंग एवरेज जो है वो हमेशा अच्छा सपोर्ट बन के रह चुका है, जो अभी तक करंटली यहाँ पर टेस्ट नहीं हुआ है। तो यहाँ पर अगर bitcoin की price इन एरियाज को जो ऊपर वाले हमारे सपोर्ट जोन है उनको होल्ड नहीं करती है एंड फाइनली अगर इस एरिया पे आती भी है तो यहाँ पर आके बाउंस कर जाए, that is good. लेकिन अगर हम यहाँ पर 42,000 का ये जोन है, अगर इसके नीचे हमको कोई वीकली ओपनिंग देखने को मिल जाती है, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर वीकली ओपनिंग अपनी नीचे की तरफ हुई थी, तो वैसी अगर ओपनिंग 42,000 के नीचे देखने को मिलती है वीकली में तो वो थोड़ा सा यहाँ पर नेगेटिव हो जाएगा कि नहीं अब ट्रेंड का थोड़ा रिवर्सल है जिसमें फर्दर और करेक्शन हो सकता है, क्योंकि हम फिर यहाँ पर ये 20 वीकली मूविंग एवरेज के नीचे भी आ जाएंगे। और जैसे मैं प्रीवियसली भी आपको दिखा चुका हूँ, फिर से एक बार दिखा देता हूँ कि अगर आप प्रीवियस 2016-17 का बुल रन देखेंगे यहाँ पर हमेशा 20 वीकली मूविंग एवरेज ने अच्छा सपोर्ट दिया है थ्रू आउट बुल रन। तो ये एक जोन है जो आप देख सकते हो एंड उसके अकॉर्डिंग आप खुद भी अपने आप को पोजीशन कर सकते हो कि कैसे आपको यहाँ पर ट्रेड लेनी है और कौन सा की लेवल है जिस पे आपको यहाँ पर आंखें रखनी है। बाकी bitcoin डोमिनेंस की बात करेंगे तो यहाँ पर bitcoin के अंदर डोमिनेंस काफ़ी ज़्यादा नीचे गिर गई है और अभी हम बहुत ही ज़्यादा एक क्रिटिकल जोन पे आ गए हैं जहाँ पर आप देख सकते हो around BTC dominance versus alt dominance 50 level पे आ गई है। इसका मतलब बेसिकली ये है कि जब यहाँ पर btc डोमिनेंस नीचे गिरती है तो ऑल्ट्स वहाँ पर पंप करते हैं और जब btc डोमिनेंस बढ़ती है तो ऑल्ट्स वहाँ पर डंप करते हैं। तो यहाँ पर करंटली 50 का जो एरिया ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जोन है। अगर यहाँ पर हमने 50 का जो एरिया है ये हमने ब्रेक कर दिया वीकली टाइम फ्रेम के अंदर, इसके नीचे हमको ओपनिंग देखने को मिल जाती है तो ऑल्ट्स के अंदर बहुत ही मैसिव रैली जो है वो हमको देखने को मिलेगी। मतलब अभी तक जो रैली हुई है वो कुछ भी नहीं है, मतलब आप 2017 का जब बुल रन एंड हुआ था उसके बाद जिस तरह की रैली थी उस लेवल की रैली हमको यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो अभी ये करंटली इंपॉर्टेंट जोन है जिसको मैं देख रहा हूँ, क्या यहाँ पर डोमिनेंस में थोड़ा सा बाउंस हमको देखने को मिल सकता है और फिर से हम फिर यहाँ पर रिजेक्ट होकर थोड़ा नीचे आए, या फिर हम आने वाली वीक के अंदर इसको ब्रेक करके नीचे चले आते हैं। तो अभी आने वाली वीक में कंफर्म हो जाएगा जब हमको नेक्स्ट वीकली क्लोजिंग ओपनिंग जो होती है, अगर हमको इस लेवल के नीचे देखने को मिलती है या ऊपर देखने को मिलती है, उससे एक आइडिया मिल जाएगा। तो ये डोमिनेंस के बारे में भी एक नॉर्मल यहाँ पर update हो गई। तो आज की वीडियो के अंदर गाइज यही छोटी सी update थी bitcoin के बारे में और btc और ऑल्ट डोमिनेंस के बारे में। बाकी आपके जो ऑल्ट कॉइन्स आप ट्रेड कर रहे हो definitely you can do it, लेकिन अपना Risk Management, स्टॉप लॉस, ये सारी चीज़ें लगा के आप करो, क्योंकि देखो bitcoin का जो टॉप है और ऑल्ट्स के अंदर एकदम से वापस से हमको करेक्शन कब देखने को मिलेगा उसको एग्जैक्टली प्रिडिक्ट करना पॉसिबल नहीं है। की लेवल्स हम देख सकते हैं, उससे थोड़ा एनालाइज कर सकते हैं, लेकिन टी ए एफ ए एक जगह है। इन दी एंड आपके पोर्टफोलियो को बचाने के लिए जो चीज़ काम आएगी वो है Risk Management. आप अपना पोर्टफोलियो मैनेजमेंट किस तरह से करते हो, तो उस चीज़ पे आप ज़्यादा ध्यान दो। और उसके बारे में अगर आपको नहीं पता, हमारे चैनल के ऊपर वीडियोज़ हैं, मैं लिंक भी डाल दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसको आप डेफिनेटली देख सकते हो। तो आज की वीडियो में गाइज इतना ही। अगर आपको इस तरह के क्विक updates अच्छे लगते हैं तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और सब्सक्राइब भी करिए, because that is the only thing that keeps us motivated. बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.